इंडिया's most affordable premium electric scooter, simple one. July 2022 में अपने launch के साथ ही अपने price, range, performance की वज़े से इस गाड़ी ने market में काफी सोड़किया बटोरी. But, बार-बार delivery में हुई देरी की वज़े से लोगों में काफी negative sentiments भी चले, इसको लेके market में काफी negative news भी चले. But, finally, simple energy ने come back करा है, इससे related news अब आने लगे हैं. जानेंगे इस वीडियो में simple energy से related सारे updates. Hello, दोस्तों, आपके techno भीया दिवाकर एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ आ गए हैं. वीडियो पसंद आए, तो इससे like कर दीजेगा, चैनल पे नए आए हैं, तो आपको पता है, इसको subscribe करना है, क्योंकि इस तरीके की informative वीडियो मैं इस चैनल पे लाता रहता हूँ. Let's go! तो दोस्तों, Simple Energy ने finally अपनी manufacturing unit Vision 1.0 के नाम से होसूर तमिलनाडू में स्टार्ट कर दिया है. Yes, finally Simple Energy की अपनी manufacturing unit इंडिया में बन चुकी है. ये 2,00,000,000 फिट में फैला इनका plant per year 1,000,000 unit तयार करने की capacity रखता है. Plant January 19 से operational हो चुका है. ऐसा इनके founder CEO सुहास राज कुमार जी का कहना है. इन्होंने खुद Twitter पे इस चीज का announcement किया है कि factory already operational हो चुकी. तो अब मेरा ऐसा prediction है कि March 2023 से ये company अपनी scooter Simple 1 के delivery को start कर देगी. अब ये होगा कैसे? तो ऐसे leaks हाए हैं कि ये state-wise phase manner में होगा. जैसे किसी एक city को पकड़ा और वहां कुछ unit दिये, फिर दूसरी city, फिर तीसरी city, तो कुछ इस तरीके से phase manner में इसके delivery होने वाली है. Company ने अभी तक कोई भी showroom या कोई experience center अभी तक नहीं बनवाया है. तो बहुत जादा chances हैं कि इनके जो scooter है, simple one, उसको direct factory से customer तक पहुचाया जाएगा. जैसे कि Ola already कर रही है, तो कुछ उसी तरीके का इनका भी logistic होने वाला है. Now comes to next update, 26 January, yes दोस्तों हमारा Republic Day, एक बहुत important day है और इस day पे इस दिन काफी बड़े-बड़े announcement होने वाले हैं company के तरब से, ऐसा company के media report में आया है. जो leaks निकल के आये हैं, उसके according, company अपनी manufacturing unit के बारे में और ज्यादा update मीडिया में दे सकती है. इसके अलावा, simple one के delivery date और price को लेके काफी ज्यादा buzz market में हैं, तो उसको भी अब शांत कर देगी company, finally जो है, एक final announcement करेगी, कि simple energy का delivery कब से start होने वाला है, और इसका price क्या होगा, by the way, एक बहुती bad news है, simple one का price hike होने वाला है, तो अगर आपको चाहिए और आपने book नहीं कराया, तो आज के date में उसको 1,947 rupees के साथ आप book करा सकते हैं, बट मैं ऐसा suggest नहीं करूँगा, क्यों, क्योंकि अभी तक गाड़ी on road आई नहीं है, एक बार गारी on road आ जाए, उसका कुछ user feedback, video हम लोग बनाए, उसके बाद decide कीजिएगा, कि आपको ये गाड़ी लेनी चाहिए, कि नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि इस price segment में और भी rate में available हैं, last but not the least, company अपने नए projects के बारे में कुछ unveil कर सकती है, कुछ reveal कर सकती है, yes दोस्तों, Simple Energy के founder सुहास राज कुमार जी का कहना है, कि company नए projects, नए electric vehicles के उपर भी काम कर रही है, तो इस republic day हो सकता है, कुछ उसके बारे में announcement हो जाए, कुछ और उसके बारे में जानकार करें, जैसे ही कुछ आता है, मैं आपको उसे time update कर दूँगा, इसके लिए आपने अगर चैनल को subscribe नहीं किया है, तो इसे subscribe करके bell icon जरूर दबा दीजेगा, क्यूंकि जैसे ही मैं कोई update दूँगा, आपको notification आ जाएगा, अगर आपने bell icon प्रेस करके रखाए, by the way, simple one electric scooter पे detailed video चैनल पे already uploaded है, उपर i button पे click करके आप इसे देख सकते हैं, वीडियो informative लगे तो इसे like कर दीजेगा, चैनल पे नहीं हैं तो इसे subscribe जरूर कर दीजेगा, subscription आपके लिए free है, बट मेरे लिए ये एक बहुत ही motivating factor रहता है, आपके लिए और ज़्यादा मेहनत, और ज़्याद झाल झाल झाल